आज से 50 साल पहले दुनिया का सबसे पहला माइक्रो processor बनाया गया था जिसका नाम था the Intel 4004। इसको बेसिकली चार लॉजिक आर्किटेक्ट्स ने बनाया था। लॉजिक आर्किटेक्ट्स का मतलब बेसिकली जो भी आईसी पे काम करते हैं, इंटीग्रेटेड सर्किट्स पे काम करते हैं ये लोग। हम ऐसे भी समझ सकते हैं, अगर हम 11th और 12th में गेट्स पढ़े हैं, AND gate, NAND gate, XOR, ये सारी चीज़ें। ये तो हो गई दुनिया की सबसे पहली माइक्रो processor की बात। अब हम एक और इंटरेस्टिंग चीज़ बताते हैं आपको। बेसिकली इंडिया में भी एक खुद का processor है जिसका नाम है शक्ति, जो कि IIT Madras की तरफ से आता है। वहाँ पे रिसर्चर्स ने बनाया है। अभी ये किसी फ़ोन्स में नहीं आया है, हो सकता है हमें फ्यूचर में फ़ोन्स में दिखाई दे। अब हम अपने चलते हैं मुद्दे की तरफ कि यार ठीक है, पहला processor हमने देख लिया, इंडिया का processor हमने देख लिया, लेकिन हमारा एक छोटा सा बजट है या फिर कोई सा भी एक बजट है, हमें एक फ़ोन लेना है। इस फ़ोन में कौन सा processor अच्छा है? हमें डाउट आता है कि यार snapdragon 200 क्या है, snapdragon 400 के सीरीज़ के जो भी फ़ोन्स आते हैं उसमें क्या है। snapdragon की बात करने वाले हैं, एप्पल के जो भी चिपसेट आते हैं उनके बारे में बात करने वाले हैं। वीडियो में बहुत मज़ा आने वाला है एक्चुअली में, क्योंकि मुझे भी काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा ये टॉपिक पर्सनली, क्योंकि <laughs> सच बताओ तो मुझे भी आज बहुत सारी नई चीज़ें पता चलने वाली है आपके साथ में। snapdragon के बारे में समझने से पहले हम छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। snapdragon 200 की सीरीज़ को snapdragon 800 की सीरीज़ के साथ में हम कंपेयर करेंगे। मेरे पास अभी लैपटॉप है और ये सारी चीज़ें मुझे रटी रटाई नहीं है, ये सारी फैक्ट्स है जो कि qualcomm के वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा। मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यहाँ पे हम सबसे पहले कंपेयर करते हैं CPU clock speed को। अगर हम 200 के सीरीज में देखें तो हमें जो क्लॉक स्पीड है वो मिलता है अप टू 1.4 गीगाहर्ट्ज़, या फिर अगर हम बोले 1.2 गीगाहर्ट्ज़ तक मिल सकता है। वहीं अगर हम snapdragon 800 में देखें तो हमें 2.3 गीगाहर्ट्ज़ तक का स्पीड मिल सकता है। ये सुनने में छोटा लगता है 1.2 और 2.3, इसके आगे जो वर्ड है गीगाहर्ट्ज़ वो काफ़ी एक बहुत बड़ी चीज़ है, क्योंकि हमारा जो सबसे पहला processor आया था वो 743 किलो हर्ट्ज था। किलो हर्ट्ज का बेसिकली मतलब होता है कि एक सेकंड में 1000 रोटेशन हो रहे हैं। मेगा हर्ट्ज का मतलब ये है कि 1 मिलियन रोटेशन पर सेकंड। ये बेसिकली स्पीड, क्लॉक स्पीड बहुत तेज कर देता है। एंड आज इसलिए हमें इतना अच्छा एक्सपीरियंस मिल जाता है। सच में ये बहुत मुश्किल होता है। लाइक लिटरली अगर हम सोचें कि 740 किलो हर्ट्ज पर सेकेंड मिल रहा था उस समय के लिए अच्छा होगा, क्योंकि आज हो सकता है हम जो processor यूज़ कर रहे हैं स्लो है और फ्यूचर में और भी तेज processors एक्चुअली में आने वाले हैं। अभी हमने जो M1 chip देखा है एप्पल का, उसका तो भाई क्या ही तगड़ा रिस्पॉन्स है। और दूसरी चीज़, अगर हम सेल्यूलर डेटा पे अपना फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो हमारी जो डाउनलोड स्पीड आती है वो है 42 Mbps 200 में, और 800 में 150 Mbps आता है। 200 में अगर हम वाईफाई की स्पीड देखें तो हमें मिलता है 150 Mbps, और वहाँ पे अगर देखें तो भाई 67 Mbps मिलता है। ये हमें छोटा सा जो डिफरेंस दिखा है ये छोटा है नहीं, एक्चुअली में हमारे जो फ़ोन्स की स्पीड होती है वो कहीं ना कहीं इन चीज़ों पे मैटर करती है। तो ये था एक छोटा सा कंपैरिजन एंट्री लेवल के फ़ोन्स का एक फ्लैगशिप लेवल फ़ोन्स के साथ में। और बेसिकली ये थोड़ा सा वियर्ड था, लेकिन एक्चुअली में आपको समझ में आया होगा कि भाई डिफरेंस क्या है, क्लॉक स्पीड क्या है और क्लॉक स्पीड कहाँ से हम कहाँ तक पहुँचे और कहाँ तक पहुँच सकते हैं। अब बेसिकली यहाँ पे snapdragon 5 हिस्सों में अभी के डेट में बटा हुआ है। snapdragon 200 की एंट्री लेवल सीरीज, snapdragon 400 जो कि लो लेवल है, और snapdragon मिड रेंज यानी कि 600, snapdragon 600 सीरीज। फिर आता है हमारा हाई एंड का snapdragon 700 सीरीज। उसके बाद आता है सबसे फ्लैगशिप लेवल यानी कि 800। जैसे अगर हम एक एग्जांपल लें snapdragon 600 के सीरीज का एक मिड रेंज का 662 ले लेते हैं, इसमें हमें पोको M3 देखने को मिलता है। तो यहाँ पे हमें क्लॉक स्पीड भी उसी हिसाब से मिलता है जिस हिसाब से उसका रेंज है। इस फोन में बेसिकली हमें जो क्लॉक स्पीड मिलता है वो है 1.9 गीगाहर्ट्ज़ तक का। हो सकता है कभी कभी वेबसाइट पे ये लोग थोड़ा बढ़ा चढ़ा कर लिख देते हैं, बट उसकी कोई दिक्कत नहीं है। फन फैक्ट बताता हूँ, एप्पल अपनी खुद की processors नहीं बनाती है। इसमें बेसिकली M1 chip की अगर हम बात करें तो उन्होंने उसको खुद से नहीं बनाया है, इसको बेसिकली TSMC ने बनाया है, जो कि ताइवान सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। ये लोग कभी कभी सैमसंग की मदद लेते हैं, कभी कभी इनकी मदद लेते हैं और उसके बाद ये लोग अपना processor बनाते हैं। एप्पल में बेसिकली हमें 4 टाइप के processor दिखाई देते हैं, अलग अलग डिवाइसेस के लिए अलग अलग इन्होंने सीरीज़ निकाल रखी है। सबसे पहला है एप्पल का A-series. ये लोग इसको बनाते हैं आईफोन के लिए, आईपैड के लिए, आईपैड टच के लिए एंड एप्पल TV के लिए। अब जो दूसरा हमारा है वो एप्पल का S series. Apple S series basically हमने एप्पल की वॉच में सुना होगा S1, S1P, S2, S3, S4 तक। और उसके बाद आता है हमारा Apple W series. Apple W series basically हमारे जो भी वायरलेस कनेक्टिविटी होती है, जैसे अगर हेडफोन्स हैं या फिर ईयरफोन्स हैं उनके लिए। और तीसरा हमारा जो है एप्पल का T series, ये बेसिकली टच ID जो भी हमारे मैकबुक में होते हैं। और अभी जो लेटेस्ट में चल रहा है वो आपको पता ही है, एप्पल का M series, ये बेसिकली M1 और M2 अभी धीरे धीरे आ ही रहा है मार्केट में। और ये सारी चीज़ें snapdragon और एप्पल के बारे में हमने देखी। एप्पल बेसिकली थोड़ा सा ऑप्टिमाइजेशन ज़्यादा करता है अपने processors में, इसलिए उनकी कॉस्टिंग भी थोड़ी सी ज़्यादा आती है और कहीं ना कहीं हमें इसमें परफॉर्मेंस भी देखने को मिलता है। अब एक छोटा सा डाउट होता है सबके दिमाग में, दिल में कि यार आईफोन एक्चुअली में बेटर होता है, मतलब स्पीड में, परफॉर्मेंस में तो होता ही है, क्या फास्ट होता है। अब इसमें एक छोटा सा वर्ड होता है कैश। कैश मेमोरी हमने अगर पढ़ा है तो कैश मेमोरी में बेसिकली क्या होता है कि एप्पल का जो है एक पूरा का पूरा फ्लेक्सिबल आर्किटेक्चर है जहाँ पे इनको हायर परफॉर्मेंस का कैश मिलता है। कोई सी भी वेबसाइट अगर आपसे बोलती है कि उसको अलाउ कर दो कैश मेमोरी के लिए, तो क्या होता है वो टेम्परेरीली अपने पूरे के पूरे वेबसाइट का एक मॉडल आपके ब्राउजर में सेट कर लेते हैं। अगली बार आप उस वेबसाइट को अपने लैपटॉप में या फिर पीसी में खोल रहे होते हो तो वहाँ पे वो फिर से उतना लोडिंग टाइम नहीं लेता है। इसका मतलब होता है कैश मेमोरी, मतलब टेम्पररी एक हमारा थोड़ा सा स्टोरेज, थोड़ा सा स्पीड तेज होता है आईफोन्स का एंड्रॉयड के कंपैरिजन में, थोड़ा सा नहीं बहुत ज़्यादा ही होता है, क्योंकि उसमें हमें एक थोड़ा सा लिमिटेड सराउंडिंग मिलता है। एंड्रॉयड काफ़ी ब्रॉड है, हम इसमें कुछ भी कर सकते हैं।
और दूसरी बात जो हमने देखी कैश मेमोरी वाली, ये थोड़ी सी नई चीज़ है, मुझे भी कल ही सीखने को मिली है, तो मैंने सोचा कि आपके साथ में शेयर करें। एक्चुअली में ये चीज़ सच में अच्छी है क्योंकि कैश मेमोरी बेसिकली जो हमने बताया वही है, तो इसको हम इतना फिर से रिपीट नहीं करते हैं, लेकिन काफ़ी इंटरेस्टिंग मुझे भी लगा, आपको भी लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो और वीडियो को किसी के साथ में भी शेयर कर देना जिसको इन सारी चीज़ों में इंटरेस्ट हो। हम मिलते हैं बहुत ही जल्द बहुत ही नई वीडियो में बहुत ही मज़ेदार चीज़ों के साथ में। Thank you so much, we will meet in the next one, bye bye.